Hello French, आज मैं आप सब के साथ बुखाटी कुंद्रु की सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हूं कहने में बहुत ही जाधा टेस्टी लगती है और इसे बनाना बहुत आसान है बहुत ही फटा फट से ये कुंद्रु की सब्जी इस तरह के से बने करके त्यार हो जाती है तो यहां पे मैंने कुंद्रू की सबजी बनाने के लिए सारी तयारियां कर लिया है कहने का मतलब है कि आलू, कुंद्रू और प्याज इन सारी चीज़ों को मैंने कट करके तयार कर लिया तो चलिए अब सबजी बनाना शूरू करते हैं तो सबजी बनाने के लिए मैंने यहांपे लिया है पैन पैन में मैंने एक बड़ा चमच और दाल दिया है ऑल को थोड़ा सा गरम कर लेते हैं अच्छे से ऐल के साथ चटकने देंगे और दो से तीन मतलब मैंने लेसन की कलियों को छोटा छोटा कट कर लिया है तो लेसन कटा हुआ लेसन डाल देंगे और अच्छे से ओयल के साथ भून लेते हैं तो यहाँ पे हमने जो कुंदरू आलू के साथ प्याज कट करके रखी थी उस प्याज को हम यहाँ पर डाल देंगे प्याज डाल करके हम जीरा और लेसन के साथ प्याज को भी पका लेते हैं मतलब प्याज को हमें लगभग 70% पकाना है परफेक्टली हमें प्याज को नहीं पकाना है 70% हम प्याज को पकाएंगे उसके बाद हम कुंदरू और आलू को भी इसी पैन में ट्रांस्फर कर देते हैं सारी चीजों को अब हम यहाँ पे मतलब चला देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगभग 3-4 मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे अभी हमें इसमें मसाले बगएरा आड नहीं करने हैं इसे 3-4 मिनट के लिए हम इसे अच्छे से पकाएंगे उसके बाद मतलब लगभग 50% यह पक जाएगा उसके बाद हम इसमें मसाले आड करेंगे तो लगभग इसे मिक्स करते हुए पकाते हुए 3-4 मिनट हो चुके हैं 4 मिनट मैंने इसे पकाया है और लगभग इसे 40-50% पक चुके हैं तो अब हम इसमें कुछ मसाले मतलब एड करेंगे बहुत जादा मसाले का यूज हम नहीं करेंगे सबजी में अगर आप मसाले नहीं पसंद करते हुए जैसे कि मैंने आप गरम मसाला डाला है तो आप सिर्फ धनिया और हल्दी डाल करके भी इस सबजी को बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी बन करके त्यार होगी और अब हम टेस्ट के कॉडिंग नमक डाल देते हैं और सारी चीज़े एड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और आप देख सकते हो बहुत ही परफेक्ट हमारी ये सबजी त्यार हो रही है अच्छे से मिक्स करके हम इसे ढग देंगे और लगबग दो मिनट के लिए पकने देते हैं जब सबजी हमारी दो मिनट और अच्छे से पक जाएगी, मतलब की 70% जब हमारी ये सबजी पक जाएगी, तब हम इसमें एड करेंगे एक छोटा सा टमाटर, तो लगबग इसे पकते हुए दो मिनट हो चुके हैं, हमारी जो सबजी है, मतलब परफेक्ट नहीं पकी है, 70% सब सबजी पक चुकी है, अब हम इसमें एक छोटा सा टमाटर मैंने कट करके ले लिया है, टमाटर आट कर देते हैं, बहुत छोटा सा मतलब थोड़ा सा ही टमाटर हमें आट करना है, बहुत जादा टमाटर यूस नहीं करना है सबजी में, टमाटर डाल देते हैं, अकसर जब म तो सारी सब्जी में अच्छे से मेक्स हो जाएगा तो डाल करके हम इसे ढग देते हैं लगभग 2-3 नट और पकाएंगे और आप देख सकते हो 3 नट के बाद मैंने से वापस से उपन किया है बहुत ही पर्फेक्ट हमारी सब्जी पक करके त्यार हो चुकी है तो कुंद्रू की सब्जी बहुत कम लोगों को ही पसंद होती है मेरे घर में कुछ लोगों को पसंद नहीं है लेकिन मैंने आज यह बनाया तो सब को बहुत जादा पसंद आई तो आप इस तरीके से मतलब कहने का ये है कि मेरे तरीके से एक बार कुंद्रू की सब्जी ट्रा की Perfect पकी है या नहीं तो कुंद्रू भी बहुत अच्छे से पक चुके है और आलू भी बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं तो बस अब हम GAS को OFF कर देते हैं और सब्गी को सफ करेंगे तो फ्रेंड्स आज की आपको मेरी ये कुंद्रू की सब्जी की रेसिपी कैसी लगी कमे हुआंग